किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर Batch Number क्यों लिखा होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मैं शायद राइट बंदा हूं आपको बताने के लिए, क्योंकि हमारी केमिकल की फैक्ट्री भी है तो मुझे पता है कि क्या होता है। देखो, अब मान के चलते हैं हमने एक केमिकल बनाना है या फिर हमने कोई खाने की चीज़ बनानी है, मान के चलते हैं हमने लेज बनाया, ठीक है। अब लेज का जो हमारा लॉट निकलेगा, लॉट मतलब स्पेसिफिक टाइप से आलू आएंगे, मशीन के अंदर डलेंगे और वो एक पूरा पूरा बैच के अंदर पूरा पूरा प्रोसेस बनेगा। मतलब जब भी आप माल बनाते हो तो वो एक लॉट के अंदर बनता है। तो जिस बैच के अंदर वो बना, अब कल को शिकायत आई कि हमारे इस प्रोडक्ट के अंदर ये दिक्कत थी, तो हम ट्रैक कर सकते हैं कि कौन से बैच से दिक्कत आई थी। अब उस बैच के अंदर जाके हम उनकी बुक्स होती है जहाँ पे लिखा होता है कि आलू यहाँ से आए थे, इतना आलू डला था, ये हुआ था, ये हुआ था, ये होता, तो उसको रिवर्स इंजीनियरिंग करके देख सकते हैं कि क्या दिक्कत आई थी, क्या दिक्कत नहीं आई थी। यहाँ पे बड़ी-बड़ी कंपनीज क्या करती है, अपना सारा काम आउटसोर्स कर देती है। आउटसोर्स के अंदर क्या होता है, जैसे कि मान के चलते हैं ब्रिटानिया बिस्किट बनाती है, तो वो खुद बिस्किट नहीं बनाएगी, उन्होंने आगे दस पंद्रह कंपनियां रखी है जो उनके लिए बिस्किट बनाती है। तो अब किसी ने शिकायत कर दी ब्रिटानिया के बिस्किट में कोई प्रॉब्लम है और उनको ट्रैक करना है कि वो बिस्किट कहाँ बना था, तो बैच कोड से ही पता लग जाएगा वो जो बिस्किट बना था वो इस फैक्ट्री के अंदर, इस महीने के अंदर, इस लॉट के अंदर बना था। और वो कंपनी वाला जो खुद बना रहा है वो भी ट्रैक कर पाएगा कि वो जो बैच बनाया था किसने बनाया था, कौन सुपरवाइजर था, क्या Products डले थे, वो Products कहाँ से आए थे। तो ये फ़ायदा होता है Batch Number का।